हेलो बच्चों, welcome to Ritu ma'am's online class. बच्चों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि फरवरी में आपके सेट एग्जाम्स होने वाले हैं, जो कि Avsar App के माध्यम से होंगे, जिसमें Multiple Choice Questions आएंगे। प्रत्येक प्रश्न के साथ उत्तर के लिए आपको चार विकल्प मिलेंगे, उनमें से आपको एक सही उत्तर को चुनना होगा। तो मैंने आपके सेट एग्जाम्स की तैयारी के लिए यह वीडियो बनाई है, जो कि आपके होने वाले सेट एग्जाम्स के पैटर्न पर ही आधारित है। तो इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखेंगे और अपने सेट एग्जाम्स की तैयारी करेंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसी के साइड में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे और आपका कोई भी प्रैक्टिस सेट मिस ना हो। तो आइए शुरू करते हैं। कक्षा तीन, परिवेश अध्ययन, पाठ चौदह है, दाएं बाएं चार दिशाएं। शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। आपका मुंह पूर्व की तरफ हो तो आपके पीछे की तरफ कौन सी दिशा होगी? कौन सी दिशा होगी? पीछे की तरफ होगी पश्चिम दिशा। इसका उत्तर है नंबर दो, पश्चिम। अगला प्रश्न, पूर्व दिशा में मुंह करके खड़े होने पर आपके दाएं हाथ की तरफ कौन सी दिशा होगी? देखो, पाठ में आपको बताया हुआ है कि अगर हम सूर्य की तरफ मुख करके खड़े होंगे जब सूर्य उदय होता है, मतलब सूर्य उगता है, उस समय आपके मुंह की तरफ सामने पूर्व दिशा होगी, पीछे की तरफ पश्चिम और आपके बाएं हाथ की तरफ होगी उत्तर दिशा और दाएं हाथ की तरफ कौन सी दिशा होगी? दक्षिण दिशा। तो इसका उत्तर कौन सा होगा? इसका उत्तर होगा नंबर चार, दक्षिण। अगला प्रश्न, अध्यापिका ने किसके हाथ का चित्र बनाया? किसके हाथ का चित्र बनाया था? एक सीमा, दो कविता, तीन इकबाल या फिर चार राहुल। किसके हाथ का चित्र बनाया था? इकबाल के हाथ का। तो इसका उत्तर है नंबर तीन, इकबाल। अगला प्रश्न, अध्यापिका ने श्यामपट्ट पर किसका रेखा चित्र बनाया? श्यामपट्ट मतलब ब्लैक बोर्ड पर किसका रेखा चित्र बनाया था? एक पांव, दो हाथ, तीन आंख या फिर चार मुंह। किसका बनाया था? हाथ का। तो इसका उत्तर है नंबर दो हाथ। अगला प्रश्न, सभी बच्चे क्या गा रहे थे? एक कविता, दो गाना, तीन प्रार्थना या फिर चार भक्ति गीत। क्या गा रहे थे? कविता गा रहे थे। तो इसका उत्तर है नंबर एक कविता। अगला प्रश्न, किसके स्कूल में स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत हुई? एक राहुल, दो कोमल, तीन काजल या फिर चार रानी। किसके स्कूल में हुई थी? राहुल के स्कूल में। तो इसका उत्तर है नंबर एक राहुल। अगला प्रश्न, सभी बच्चे रैली निकालने कहाँ गए? कहाँ गए थे? एक स्कूल, दो शहर, तीन गांव या फिर चार कस्बे। कहाँ गए थे? पाठ पढ़ा है ना सभी ने? गांव गए थे। इसका उत्तर है नंबर तीन गांव। अगला प्रश्न, पूर्ण सूर्यास्त किस दिशा में होता है? देखो, सूर्योदय किस दिशा में होता है? पूर्व में, और उसके अपोजिट पश्चिम दिशा में सूर्य अस्त होता है, मतलब सूर्य छिपता है। पूर्ण मतलब पूरा, पूरा सूर्य किस दिशा में छिपता है? एक पूर्व में, दो पश्चिम, तीन उत्तर या फिर चार दक्षिण। इसका उत्तर है दो पश्चिम। अगला प्रश्न, मानचित्र में ऊपर की तरफ कौन सी दिशा होती है? तो मानचित्र में ऊपर की तरफ कौन सी दिशा होती है बच्चों? ऑप्शंस पढ़ते हैं। एक पूर्व, दो पश्चिम, तीन उत्तर या फिर चार दक्षिण। मानचित्र में ऊपर की तरफ उत्तर दिशा होती है। इसका उत्तर है तीन उत्तर। अगला प्रश्न, दिशाओं की कुल संख्या कितनी है? एक, एक, दो, दो, तीन, तीन या फिर चार, चार। कितनी है दिशाओं की कुल संख्या? देखिए कौन कौन सी दिशाएं हैं? पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। कितनी हुई? चार। तो दिशाओं की कुल संख्या चार है। इसका उत्तर है नंबर चार, चार। अगला प्रश्न, क्या अध्यापिका ने एक ही हाथ से संकेत समझाए? नहीं, दोनों हाथ से। इसका उत्तर है नहीं, दोनों हाथ से। अध्यापिका ने दोनों हाथ से संकेत समझाए थे। अगला प्रश्न, अध्यापिका ने श्यामपट्ट पर किस चीज का रेखाचित्र बनाया? किस चीज का रेखाचित्र बनाया था? हाथ का। इसका उत्तर है हाथ का। अगला प्रश्न, स्कूल में किस रैली की तैयारी की जा रही थी? किस रैली की तैयारी की जा रही थी जिसके लिए वो गांव गए थे रैली के लिए? स्वच्छ भारत मिशन की। तो इसका उत्तर है स्वच्छ भारत मिशन की तैयारी की जा रही थी। अगला प्रश्न, रैली किस समय निकाली गई? किस समय निकाली गई थी? आधी छुट्टी के बाद। तो उत्तर है इसका रैली आधी छुट्टी के बाद निकाली गई। तो बच्चों यहाँ पर प्रश्न उत्तर हो गए हैं कंप्लीट। इन्हें आप अच्छे से समझकर याद करेंगे और अगर आप यह वीडियो दो या तीन बार देख लें तो आपको याद करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको अपने आप ही याद हो जाएंगे। और इससे पहले पाठ ज़रूर पढ़ना ताकि आपको प्रश्नों के उत्तर अपने आप ही मालूम हो जाएं, क्योंकि पाठ में सब कुछ दिया हुआ है, उन्हीं में से प्रश्न निकल कर आते हैं। तो फिर आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बच्चों।